भारत का जो विरासत कानून है उसमें अभी देखें कि हिंदू विरासत कानून और मुस्लिम विरासत कानून दोनों में क्या अंतर है और विरासत क्या होता है अगर आप नहीं जानते हैं तो उसको भी जानना बेहद जरूरी है। देखें, आप जो है ऐसा सुने होंगे कि विरासत में मिली संपत्ति, यानी संपत्ति जो प्राप्त हुआ वो विरासत में प्राप्त हुआ। तो विरासती जो संपत्ति है, है ना, विरासती जो संपत्ति है इसको यानी इन हेरिटेटेड प्रॉपर्टी बोलते हैं, प्रॉपर्टी। तो ये संपत्ति जो प्राप्त होता है कहां से प्राप्त होता है? तो विरासत से मिली होती है। मतलब विरासत से मिलने का मतलब हो गया कि जो संपत्ति आज में हम उपयोग कर रहे हैं उसमें हमारे जो इस संपत्ति के मालिक हैं उनकी मृत्यु हो चुकी है। अब मालिक की मृत्यु हो चुकी, मालिक की मृत्यु हो चुकी है तो इसका मतलब ये नहीं कि मालिक जो होंगे वो कोई गार्जियन जो है सिर्फ वही होंगे, यानी आप जो है मालिक और नौकर वाली बात है, बिल्कुल नहीं ऐसा है। विरासत में मिलने का अर्थ है पिता और पुत्र के साथ भी हो सकता है, है ना, या अन्य कोई व्यक्ति है जिसको विरासत में संपत्ति प्राप्त हुआ वह भी हो सकता है। लेकिन अगर बात करें, आप सीधे सीधे ये कह सकते हैं कि कोई भी अगर मान लेते हैं मृत व्यक्ति है, कोई व्यक्ति की अगर मृत्यु हो जाती है, ठीक है, तो उस जो मृत व्यक्ति के उत्तराधिकारी हैं, है ना, जो वो जिनको विरासत में संपत्ति प्राप्त है, ठीक है, जो उत्तराधिकारी होंगे। अच्छा, उत्तराधिकारी कौन होता है? उत्तराधिकारी में भी टाइप होते हैं। एक वो टाइप होता है उत्तराधिकारी का जो कि क्लास वन में आता है। क्लास वन में कहने का मतलब है कि अगर एक व्यक्ति की मृत्यु हो, हो जाती है तो पहला जो बात करें यहां पर सबसे पहले अधिकार उत्तराधिकारी उसका बेटा, उसकी बेटी और उसकी जो विधवा, अगर मान लेते हैं कोई व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसकी जो विधवा है, है ना, यानी उसकी जो पत्नी है वो क्लास वन के मतलब अब उत्तराधिकारी हैं, उनको संपत्ति में जो है हक जो है वो प्राप्त होगा। लेकिन जो अगर बात करें यहां पर, और इसमें सभी का जो हक होगा वो समान हक जो है, समान हिस्सा यहां पर जो है प्राप्त होगा। कि इसलिए कि अगर मान लेते हैं विरासत कानून के तहत जो भी है व्यक्ति, उनके जो वारिस है उसको समान उसको समान हिस्सा जो है वो प्राप्त मिलता है, माना कानूनी तरीके से बेटा बेटी और जो उनकी पत्नी है सभी को जो है जो शेयर मिलेगा, जो हक मिलेगा वो बराबर का मिलेगा।
ये हिंदू विरासत कानून की बात कर रहे हैं और हिंदू विरासत कानून में सिख, जैन, बौद्ध, आर्य समाज जो है, ये सभी के लिए ये नियम जो है, जो विरासत कानून है वो समान है। मुस्लिम विरासत कानून की अगर बात करें तो उसमें जो है शिया और जो सुन्नी हैं उनके लिए, दोनों वर्ग के लिए जो है नियम है। इसके बारे में भी बताएंगे आपको। लेकिन अभी यहाँ पर जो आप समझ सकते हैं कि क्लास वन जो विरासत में अगर संपत्ति प्राप्त होता है तो क्लास वन के जो भी उत्तराधिकारी हैं, ठीक है, हिंदू विरासत कानून की अगर बात करें तो सबको समान अधिकार प्राप्त होता है। लेकिन अगर आप जो है विरासत की संपत्ति प्राप्त करते हैं तो उन पर अगर किसी प्रकार का कोई कर्ज भी है तो कर्ज भी आपको चुकता करना पड़ेगा। सिर्फ जो है विरासत से आप संपत्ति लेंगे लेकिन साथ साथ आपको कर्ज भी लेना होगा अगर जिनका भी संपत्ति है, ठीक है, तो कर्ज है कौन चुकता करेगा? जो उत्तराधिकारी है वही चुकता करेगा। कोई मान लेते हैं आपके पिता या जो दादा होंगे जिनका आप विरासत से संपत्ति प्राप्त किए हैं, या आपके कोई नहीं होंगे लेकिन फिर भी आपको संपत्ति विरासत के तौर पे, उत्तराधिकारी के तौर पे प्राप्त है, तो वो आ, उनका अगर मान लेते हैं कहीं बैंक से लोन है तो कौन वो चुकता करेगा? आप चुकता करेंगे, ठीक है। दूसरा कि मान लेते हैं कि अगर बेटा बेटी और जो है एक तरह से ये सब लोग नहीं है, जिस व्यक्ति की मृत्यु होती है उनका ना बेटा है ना बेटी है ना उनकी पत्नी है, तब यहां पर जो है दूसरे क्लास के उत्तराधिकारी, दूसरे क्लास के उत्तराधिकारी होते हैं क्लास टू के, जो कि सब अब उस व्यक्ति का पिता होगा ना तो पिता उस संपत्ति का हकदार होगा, भाई होगा भाई उस संपत्ति का हकदार होगा। तो ये सभी लोग जो है, बहन होगी, है ना, ये तो यानी सेकेंड स्टेप है। ये हो सकता है कि बेटा बेटी विधवा अगर है तब भी पिता भाई और बहन है, लेकिन बेटा बेटी और विधवा है तो भाई और पिता और बहन को हक मिलने वाला नहीं है, इसलिए कि क्लास टू के उत्तराधिकारी हैं। अगर ये लोग नहीं रहेंगे, बेटा बेटी विधवा, तब पिता भाई और बहन आके जो है पर एक तरह से उसके उत्तराधिकारी होंगे। लेकिन अगर हम बात करें यहां पर मुस्लिम विरासत कानून में, तो देखें मुस्लिम विरासत कानून में जो है आ, कोई भी मृतक है, मान लेते हैं किसी की मृत्यु हो जाती है, तो उनके जो मान लेते या इंतकाल के बाद जो होता है, जो उनकी एक तरह से वाइफ है, पत्नी है, अगर वो निसंतान है, ठीक है, मुस्लिम में क्या होता है, कोई भी उसको जनरेशन नहीं है, तो वन बाय फोर्थ का हकदार है, पूरी प्रॉपर्टी में से एक हिस्सा उनको मिलेगा अगर वो चार हिस्से में बटा हुआ है तो ये वो जो है उस पत्नी को मिलेगा जिनके पति का जो है इंतकाल हो चुका है। लेकिन मुस्लिम में जो है, जो बच्चे हैं, मान लेते हैं कि यहाँ पर उस केस में है कि बच्चे भी हैं, एक तो हो गया कि बच्चे नहीं हैं, लेकिन अगर बच्चे हैं तो एक बटे आठ किसको, मुस्लिम में जो पत्नी है उनकी, उनको वन बाय एट शेयर मिलेगा। बस आप समझ सकते हैं कि एक दो तीन और यहाँ पे चार पाँच छह सात और आठ, तो यानी एक हिस्सा जो है उनको प्राप्त होगा, आठवां हिस्सा जो है, ये कानून है, है ना। मान लेते हैं किसी का जो एक तरह से, लेकिन ये अगर पति की मृत्यु हो जाती है, पति का का इंतकाल हो जाता है, लेकिन अगर मान लेते हैं पत्नी की मृत्यु हो जाती है तो उस केस में क्या होता है, अगर कोई भी जो है, अगर एक तरह से पत्नी की मृत्यु हो जाती है तो उस केस में और बच्चे नहीं हैं, तो ये अब जब शेयर जो पति को प्राप्त होता है, अगर उसकी बात करें तो पति को वन बाय टू आधा हिस्सा प्राप्त होगा, ये पूरा आधा, मतलब पत्नी का संपत्ति है, है ना, और एक तरह से जो पत्नी का मृत्यु हो जाती है, बच्चे नहीं है, तो आधा हिस्सा जो है वो उनको प्राप्त होगा। अब है कि बच्चे हैं, है ना, बच्चे हैं, तब एक वन बाय फोर्थ जो है शेयर है वो उनको प्राप्त होगा। तो ये सारे जो कानून है, अब देखें इस्लामिक जो कानून है, ठीक है, तो उसमें जो संपत्ति का बंटवारा है तो वो उसमें पत्नी, माँ और बच्चे के बीच में तो वो संपत्ति होगा। कुछ ऐसी मुस्लिम विरासत जो कानून है, इसमें अगर कोई भी अर्जित संपत्ति है, पैतृक संपत्ति है, तो सभी के लिए देखें एक बराबर वहां पर है। लेकिन अगर हिंदू विरासत कानून की बात करें तो यहाँ पर पैतृक संपत्ति के लिए जो आपको पूर्वज से प्राप्त संपत्ति है उसके लिए अलग नियम है, इसमें पैतृक के लिए अलग है और इसमें ऐसा नहीं है। अब सवाल उठता है यहाँ कि विरासत का जो ये कानून है तो इसमें ईसाई और पारसियों के लिए थोड़ा अलग नियम है। जो ईसाई हैं, ठीक है, तो ईसाई के लिए अब ये नियम जो है ना, कानून जो है हमारा है भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम, है ना, यहां हो जाएगा उत्तराधिकार अधिनियम, अधिनियम। अब इसमें जो 1925 अधिनियम 1925, और इसमें बहुत सारे सेक्शन में जो है ईसाई ईसाई के कानून का वर्णन किया गया है। हम उसको आपको जो है आगे जरूर डिटेल से बताएंगे कि आखिर इसमें क्या-क्या मेंशन किया गया है। और दूसरा जो यहाँ पर पारसियों के लिए जो है, है ना, पारसियों के लिए भी भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम 1985 में बहुत सारे सेक्शन में जो है वर्णन किया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये कानून बना है, ठीक है। अब ये मुस्लिम जो विरासत कानून है, तो वो मुस्लिम के लिए कानून है। अब मुस्लिम में भी दो समाज के दो वर्गों में बटा हुआ है, लेकिन जो सुन्नी है वो लगभग आप कह सकते हैं कि अस्सी से जो है नब्बे प्रतिशत पूरे अगर वर्ल्ड की बात करें तो जो वर्ग है वो एक तरह से सुन्नी समाज का है। तो अब यहाँ पर फर्क अगर मान लेते हैं जो लोग नहीं जानते हैं, अगर वो जाए, अगर वो जानना चाहते हैं क्या फर्क है, तो उसको भी डिटेल में नहीं जाएंगे, एक शॉर्ट में हम आपको बताना चाहेंगे कि समाज में जो है ये यहाँ पर दोनों वर्गों में विवाद है। एक तरह से ये विवाद जो है वो मजहबी है, ठीक है, वो उनका अपना मजहबी विवाद है दोनों में, और दोनों जो है यहाँ पर इस्लाम, कुरान और जो है यहाँ पर शरीयत को मानते हैं, सभी मानते हैं, इस्लाम को मान, कुरान और शरीयत सभी को मानते हैं। लेकिन जो पैगंबर मोहम्मद पर इनकी राय सिर्फ अलग अलग है, और इसी राय को मतलब उनके इंतकाल के बाद जो है ये विवाद जो है बढ़ा है, और इसी राय के लिए जो है अभी तक जो यहाँ पर बात करें वो विवाद चलता आया है, और ये विवाद मजहबी है। और सुन्नी के वर्ग की अगर बात करें पूरे जो है यहाँ पर भारत में भी अस्सी से नब्बे प्रतिशत है, और पूरे अगर वर्ल्ड के भी बात अगर वर्ल्ड के भी बात करें तो अधिकांश जो है वर्ग वो सुन्नी वर्ग का है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें।